तो चलिए देखते हैं सब लाइन टेक्स टेरिटर में करता हूँ ओपन क्या हम लोग पढ़े थे मेरे को तो भूल गया आप लोग कुछे बताएंगे क्या चलिए नहीं बताएंगे आप लोग तो हिस्ट्री है यहाँ पर तो यह है पिछला अगर आप चाहें तो यूटूब पे जो देख रहा हूँ वो इधर से देख सकता है यूटूब पे आप लोग चले जाना सर्च कर लेना फिर यह प्लेलिस्ट आ जाएगा और इस पर कर देने का क्लिक और फिर उपन हो जाएगा यह इसी playlist में बाकी को भी सोच रहा हूं कि आइट कर दूँगा सारा ठीक है तो इसी playlist में total मिल जाएंगे इसको मैं cut कर देता हूं और यहां पे मैं paste कुछ copy नहीं किया हूं तो paste का करूँगा यह तीसरा हमने देखा था मैं यहां पे right click करता हूं और फोर करता हूं जावा script dot html control s से किया मैंने इधर save क्या मजाक हो गया फिर से मैं save करूँगा इसको dot html save कर दिया मैं इसको इसको हटा के html लेकर type मारा तो अपने यहां पे बंद गया for java script चलिए जी मैं लगा लेता हूं script tag और यहां पे मैं कुछ भी code लिख लूँगा तो मेरा code execute हो जाएगा तो पिछले chapter में हमने कुछ operators देख लिया था इसके बाद एक operator मैं सोच रहा हूं कि एक operator हम और देख लें हम लोग उसके बाद control statement होगा रहा पढ़ेंगे तो जो एक operator है उसका नाम क्या है logical operator logical operator देख लेते हैं तो इसमें क्या है दो ठो आते हैं operator एक आता है और एक आता है या जो मैंने end का sign दिया ये कहलाता है और हिंदी में इंग्लिस में end कहलाता है इंग्लिस में ये जो pipe sign मैंने दो दे दिया ये इंग्लिस में कहलाता है और हिंदी में कहलाता है या तो इसको implement कैसे करेंगे हम लोग तो इसको implement करने के लिए मैं क्या करूँगा कुछ variables बनाऊँगा मैं apb underscore email और इसमें मैंने डाल दिया email फिर क्या करूँगा मैं कि apb underscore password और यहां पर कर दिया मैं यह दे दिया तो यह variable मैंने बना लिया फिर मैंने कुछ और variable भी बना लूँगा let my underscore email equal to मैंने यही email फिर से डाल दिया dot com let my underscore password और इसमें मैंने password भी यही डाल लिया यह दो operator है end और और इसका इस्तेमाल हम कैसे करेंगे तो हम क्या कर रहे थे यह operator आपने पढ़ा था ना comparison वाला जो compare करता था यह relational operator आप कहें इसको तो इसमें हमने पढ़ा था equal to operator यह double equal to operator यह हमने पढ़ा था तो मान लिज़े कि multiple expression को हमको evaluate करना है multiple conditions हमें एक बार में calculate करना है मतलब evaluate करना है तो ऐसी स्थिती में हम क्या करेंगे end operator का या फिर और operator का इस्तेमाल करेंगे कैसे तो मैं आपको इस्तेमाल करके बताऊं तो console.log यहाँ पर मैं क्या करूँगा एफ भी email ले लेता हूँ फिर equal equal का sign लगा दूँगा मैं फिर my email करूँगा यहाँ यह हो गया इसके बाद end का sign दे दूँगा मैं फिर my password equal equal एफ भी password आगे पीछे भी लीक से पहले मैं लीक सकता था एफ भी बारा लेकिन चलिए कोई बात ने console.log मैंने कर दिया इसको copy फाइल बात करूँगा और फिर program मैंने run कर दिया right click करके inspect किया तो console में क्या आ गया true अब यही चीज मैंने एक password को गलत कर दिया और browser पे जाओंगा तो यहाँ पे हो जाएगा false यह क्या कहना चाह रहा है ऐसे इसको समझने का कोसिस करते हैं तो समझने का कोसिस करेंगे उसके पहले मैं क्या करूँगा इसको bracket से बंद कर दूँगा ऐसे फिर इसको भी bracket से मैं बंद कर दूँगा अब क्या हुआ यह एक अलग बन गया expression और email वाला एक अलग expression बन गया यहाँ पे क्या होगा सर्व प्रथम FB email और my email इन दोनों में मैंने equal equal का operator लगा रखा है तो यहाँ पे क्या होगा कि चेक करेगा FB email और my email क्या FB email और my email बराबर है अगर यह true return करता है अगर यह true return करता है तब क्या होगा यहाँ पे आजाएगा control यहाँ पे आएगा फिर फिर इसको evaluate करेगा इसको check करेगा कि my password और FB password दोनों match कर रहे हैं या नहीं अगर यह match किया तो क्या बोलेगा true परन्तु यह match नहीं किया तो क्या हो जाएगा false तो मैंने यहाँ पे password गलत कर दिया थो false हो गया था यह FB email से क्या मतलब है जैसे आप लोग account बनाते हैं Facebook पे तो क्या होता है account बना देते हैं उसके बाद आप login करते हैं अपना Facebook account या Gmail account या जो भी account हो तो क्या होता है कि जैसे आप account बनाते हैं तो आपका email और आपका password दोनों Facebook के पास तो चला ही जाता है ना तो registration जैसे आपने करा Facebook में मतलब आपने Facebook पे account बनाया तो email और password Facebook को आपने बताया तो मैंने क्या किया कि यहाँ पे भी दो variable बनाया FB email और FB password और इसमें मैंने email और password डाल दिया मान लीजे कि यह वाला जो email password है यह Facebook के पास store है और यहाँ पे my email और my password मैंने जो ले रखा है यह कौन सा password है जो मैं enter कर रहा हूँ कब enter कर रहा हूँ मैं FB अगर मैं open कर दूँ तो login में जाओ तो login करते हैं हम डालते हैं यहाँ पे email डालेंगे यहाँ पे password डालेंगे तो यहाँ पे जो हम डालेंगे वही वाला password मैंने यहाँ पे variable में store करा है भाई login logout वगरा का login वगरा का जो system बनाया जाता होगा कुछ इसी तरह का logic लिखा जाता होगा कि facebook के पास जो email है उसको चेक करो और जो मेरे enter करता है user उस email को चेक करो यह दुनों match कर रहा है या नहीं उसके बाद क्या करो जो मेरा जो enter किया जा रहा है यहाँ पर password उस password को उठाओ और facebook के पास जो पहले से password है account बनाते समय जो password डाला उस password को क्या करो match करो तो यहाँ पर मैंने match करा अगर दोनों email भी match करता है और password भी match करता है तब क्या करो तब return कर दो true तो अभी क्या हो रहा है facebook का email और password मेरे द्वारा इंटर कर आगया email और password दोनों अभी match कर रहे है तो result इसका क्या आना चाहिए true तो यहाँ पर result मैंने refresh किया तो आगया true मान लिजे थोड़े देर के लिए email को मैं गलत कर देता हूँ यहाँ पर 00 लगा दिया email गलत हो गया अब जैसे ही मैं refresh करूँगा तो क्या होगा false आ जाएगा यह देखिए false आ गया false क्यों आ गया तो यहाँ पर email मेरा नहीं match किया जैसे ही इस expression को calculate करने लगा मतलब evaluate किया मतलब match किया तो यहाँ पर false आ गया तो जैसे ही यहाँ पर false आया तो अगला condition चेक ही नहीं करेगा वो true हो false हो कुछ भी हो उससे हमें लेना देना नहीं है ठिक हमें कोई लेना देना नहीं है पहला condition अगर false होता है तो क्या करना है हमें सिधा सिधा false बोल देना है कि जी गलत है ठिक किस condition में बोलना है end के case में end का मतलब और end का मतलब हिंदी में और हो जाएगा तो यहाँ पे मैं क्या कह रहा हूँ कि email और password दोनों मैश्च करो email और password दोनों को मैश्च करो तो यहाँ पे और मैं बोल रहा हूँ और का मतलब दोनों होना चाहिए किसी एक से काम नहीं चलेगा इसलिए सिर्फ इमेल का भी अगर पहला condition फाल्स हो जाता है तो भी यहाँ पे फाल्स आ जाएगा अगला condition check ही नहीं करेगा क्यों check नहीं करेगा क्योंकि इसको check करके समय बरबाद सिर्फ करना है क्योंकि यहाँ पे और कंडिशन लगा है ना, हमने और का sign दे दिया, symbol दे दिया, इसका मतलब यह है कि दोनों कंडिशन मैच होना चाहिए, तो दोनों का मतलब है कि जब यही false हो गया, तो यह true होकर कि भी क्या करेगा, क्योंकि हमें तो दोनों कंडिशन चाहिए ना, तो इसलिए अगर ये वाला पहला कंडिशन फाल्स होता है, तो कोई कंडिशन मैच नहीं किया जाएगा, तो इसलिए क्या हुआ, फाल्स आ गया, यहाँ पे फाल्स आ गया, अब मान लिजिए आप, आप मान लिजिए कि email जो था मेरा, email सही हो गया, मैंने password में password गलत कर दिया, तो password गलत किया तो क्या हो होगा, यह वाला कंडिशन में तो true आ जाएगा, email वाला कंडिशन में true आ जाएगा, फरन्तों जैसे ही password वाले में जाएगा, तो क्या यहाँ पे return कर देगा, फाल्स, अभी भी यहाँ पे फाल्स ही आएगा, क्योंकि email के case में true हो गया, जब email वाला true हो गया, तब चला गया क यहाँ पे password वाले में, और password को match करा, password में क्या था, password हमने गलत एंटर किया था, password करेक्ट पासवर्ड तो facebook के पास यही श्टोर था, लेकिन हमने जो एंटर करा था password, वो password यह वाला था, और यह गलत पासवर्ड है, इसलिए यहाँ पे फाल्स आ गया, तो end के case में क्या होता है, सारा condition true ही होना चाहिए, किसी भी कीमत पे, सारा condition, यह भी condition true होना चाहिए, यह भी condition true होना चाहिए, और इधर end का sign दे करके, कुछ और भी condition में अगर लगाया होंगा, तो वो भी condition क्या होना चाहिए, true होना चाहिए, 10, double equal, 10, यह condition क्या है, true है, मैं password को भी सही कर देता हू पासवर्ट भी सही कर दिया अब देखिएगा एक क्या फाल्स की मा गया भई एक जीरो और बढ़ाना पड़ेगा मेरे को मैंने पासवर्ट गलत कर रहे था ट्रू आ गया लेकिन मैं क्या करूंगा ये 10 वाले को 100 भी कर दिया न तो भी जो है क्या करेगा फाल्स ही बोलने वाला है करेक्ट तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है चलिए इसको मैं गायब कर देता हूँ थोड़े देर के लिए मान लीजिए ऐसा होता तो नहीं है पर थोड़े देर के लिए आप मान लीजिए कि कर देता हूं पासवर्ड को पासवर्ड के जिग पर मैं मुबाइल कर दोंगा मुबाइल नबर दे दूंगा इसी को मैं copy करूँगा उपर कर दूँगा पेस्ट यह मेरा mobile हो गया यहाँ पे एफ भी mobile लिख देता हूँ यहाँ पे अब क्या हमें देखना है end operator तो हमारा clear हो गया हमको अब देखना है or operator or मतलब या correct तो यहाँ पे मैंने क्या करा email करा password जो था हो तो गयाब कर चुका हूँ मैं तो मुझे mobile number लेना होगा ऐसे तो पता नहीं facebook के case में ऐसा होता है या नहीं मुझे नहीं मालू क्यूंकि मैंने facebook जो है काफी पहले छोड़ा था और अब मैं चलाता नहीं facebook तो मुझे नहीं मालूम है कि ऐसा भूता है या नहीं परन्तु मान लिज्जे कि आप जो है email address email address कर रहा हूं sorry password आप अपना भूल गये हैं तो आप क्या करेंगे password को forget कर देंगे forget password पे क्लिक करते हैं password reset कर देते हैं तो क्या होता है वहाँ पे मैं दो option दूँगा या तो email के थूँ आप password reset कर लिजिए या तो mobile number के जरीए reset कर लिजिए दोनों condition है या तो आप email के जरीए password reset कर लिजिए या तो mobile number के जरीए password reset कर लिजिए तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा यहाँ पे और operator लगा दिया तो इसमें क्या होगा कि यदि सिर्फ इमेल मैच करता है मुबाइल नमबर मैच नहीं करता सिर्फ इमेल मैच करता है तो क्या हो जाएगा प्रू और जैसे ये ट्रू हो जाएगा तो इस दो पाइप साइन का मतलब क्या है और का मतलब क्या होता है या तो मतलब ये है कि ये true हो या ये वाला second condition true हो मतलब कहना ये चाहता हो मैं कि कोई भी condition true हो तो true बोल दो यहाँ पर या बोला जा रहा है अथवा बोला जा रहा है ठीक है पहला condition मानो अथवा दूसरा condition मानो अथ्वा तीसरा कंडिशन मानो यही है ना मतलब तो यह पहला कंडिशन हो गया है पहला कंडिशन मानिए या दूसरा कंडिशन मानिए कोई एक कंडिशन तो आपको मानना ही पड़ेगा तो जहां पे बात सिर्फ एक कंडिशन का मानने का है वहाँ पे क्या लगता है और operator आपके सामने 10 condition रखा गया है अब 10 condition में किसी एक condition पे भी अगर आप राजी हो जाते हैं तो आपका काम चल जाएगा ऐसी इस्थिती में आपको और operator का इस्तेमाल करना चाहिए correct चलिए मैं mobile number को गलत कर देता हूं मेरा जो email है ये email दोनों correct है तो अभी क्या आएगा console पे अभी true आजाना चाहिए क्योंकि यहाँ पे और operator है और operator का कानून ये कहता है कि जितने भी condition हो सारे condition में से किसी एक condition को मानिए आपका काम चल जाएगा मतलब हाँ में answer आजाएगा तो मैं इसको run कर देता हूं और यहाँ पे true आगया true आगया यहाँ पे चलिए मैं क्या करता हूं? email को कर देता हूं गलत तो यहाँ पे m में दो ठोयम लगा दिया यहाँ एक ठोयम है तो क्या हुआ? email जो है वो गलत हो गया क्योंकि ये वाला email facebook का email और my email अलग अलग है तो ये condition तो फालस आने वाला है तो दूसरा आप condition चेक करते हैं क्योंकि यहाँ पे और operator लगा है end नहीं लगा है end लगा होता तो सिर्फ इसी को चेक करता फालस आजाता तो अगला चेके नहीं करता हो लेकिन और लगा है तो second condition भी चेक करेगा और जैसे यहाँ पे जाएगा तो यहाँ पे FB का mobile चेक करेगा facebook वाला mobile चेक करेगा तो यहाँ बोलेगा कि यह तो ऐसा है पर my email जो है वो गलत है एक ठोचीरो यहाँ पे एक ट्रा लगा है तो यह भी जो है condition गलत हो गया जब यह condition भी गलत हो गया यह condition भी गलत हो गया मतलब मैंने 10 सर्थ रखे आपके सामने पर आपने तो एक भी सर्थ नहीं माना तो इसलिए भाई साब आप जाएए अपने घर हम अपने घर खुस है इसका मतलब यही है तो मैंने भी यहाँ पे पेस्बूक का नहीं email वाला सर्थ माना नहीं mobile वाला सर्थ माना condition माना तो क्या बोल देगा फेस्बूक बोलेगा जी, sorry फालस बोल दिया यहाँ पर ठीक है, यहाँ पर बोल दिया फालस, गलत है यां मान दीजे email जो है, ओ गलत ही रहने देते हैं मुबाईल नमबर को कर देते हैं सही तो एक ठोजी रो यहाँ से कम कर देता हूँ करक तो कम किया मैंने और रन किया प्रोग्राम तो यहाँ पे आ गया true तो पहले email चेक किया मैंने पहला condition को deny कर दिया बोला नहीं पहला condition आपका मुझे पसंद नहीं है बोला दूसरा सुन लिजे, दूसरा मैं सुना mobile number का condition था बोला mobile number तो अच्छा है ये condition मैं माल लोंगा तो जैसे ही मैं दूसरा condition माना, program चला और true return कर दिया हमें true print हो गया तो ये होता है end operator और, और operator में अंतर end operator क्या कहता है? मैंने आपको दस सर्थ सुनाए मैंने आपको दस कंडिशन रखे आपके सामने और आपको किसी कीमत पे दसो कंडिशन मानना ही मानना है यह end operator का कानून है दूसरा और operator का कहना यह है कि मैंने आपको दस कंडिशन दिये है आप किसी भी एक सर्तों को पालन करें एक कंडिशन को आप मानिए तो हम आपका काम करेंगे मतलब true बूल देंगे true return कर देंगे तो ये है और operator और end operator जहाँ पे जो है end हो गया आपका इसमें कुछ दिक्कत है तो आप चाहें तो पूछ लीजिए मुझे तो लगता नहीं कि दिक्कत कुछ होना चाहिए इसके कोई दिक्कत नहीं है ना चलिए तो operator तो यहाँ पे मैंने जो है operator यहाँ पे complete हो गया complete क्या हुआ है operator तो और भी है bitwise वगर लेकिन हम जरूरत क्या according पढ़ लेंगे अगर जरूरत उसका कहीं पढ़ जाता है तो हमें अभी इतने से जो है हमारा काम आगे का हो जाएगा तो operator जो है आगे चलते हैं लेकिन आगे को अगले पार्ट में देखते हैं